Welcome back to this channel students, आज हम स्टार्ट करेंगे unit 4 का first poem जिसका नाम है Under the Greenwood Tree, इसके poet है, एक well-known poet, उसे actor भी कह सकते हैं, play writer भी कह सकते हैं, आप सभी उनको अच्छे से जानते हैं, जिसका नाम है William Shakespeare, यह जो poem है, यह actually एक गाना है, एक play का जो William Shakespeare ने लिखा था, और गाया था, यानि कि यह जो song के जो singer है वो है Amin, ठीक है, उनका नाम है Amin, यह एक play जो है, जो William Shakespeare सर ने लिखा था, वो एक play का एक song है यह, एच्छिली जो एक poem है ना, वो एक song है एक play का, जो William Shakespeare ने लिखेते हैं, और उनके singer का नाम क्या है, Amin, ठीक है, तो ये बिसिकली विए पोएम क्या कहता है पोएम यानि कि ये सॉंग क्या कहता है कि हम जो अरबन एरियाज के जो इनसान है वो बहुत ही टेंस्ट है यानि कि बहुत भागदडवाली जिंदगी जीते हैं जो cities में जो इंसान रहते हैं जो काम करते हूं बहुत ही भागदवाले जिन्दगी जीते हैं और at a particular time वो इतने परिशान हो जाते हैं कि उन्हें relax रिलाक्स करने के लिए time निकालना पड़ता है अब ऐसे time पर वो क्या करते हैं कहीं hill station चले आते हैं कोई अपने गाउन चले जाता है तो वह वहां पर क्यूं जाते हैं तो relaxed फिल करता है कि इसके लिए यह हम जो है हमारे थोड़ा ब्रेक लेने के लिए थोड़ा रिलाक्स फिल करने के लिए अडवेंचर स्के लिए जाते हैं नेचर के नेचर के बीचों बीच खुद को पाते हैं था वैसे William Shakespeare ये play का जो song है इसमें क्या कहते हैं कि देखो यहां पर under the greenwood tree ये song का नाम है अब क्या कहते हैं under the greenwood tree who loves to lie with me and turn his merry note unto the sweet bird's throat कम हीथर कम हीथर कम हीथर here shall he see no enemy but winter and rough weather यानि कि जो first ends आ है ये poem क्या क्या कहते हैं William Shakespeare sir poet कहते हैं कि आओ और ये पेड की नीचे सो जाओ जैसे मैं सोया हूँ who loves to lie with me और वो सोने के बाद वो गुनगुना सकते हैं अपना गाना जैसे unto the sweet bird's throat जैसे यहाँ पे चिडिया चहक रही है जैसे चिडिया गाना गा रही है ठीक है come hithar come hithar come hithar अब hithar का मेनी क्या है hithar एक old English word है जो हम use करते हैं here के लिए यानि कि come here come here come here he shall here shall he see no enemy but winter and rough weather यानि कि जो इंसान यहां पर आएगा उसे कोई enemy यानि कि उसका कोई दुश्मन नहीं मिलेगा लेकिन थंडी और rough weather यहां पर मिलेगा rough weather यानि कि जिससे उसका temperature कभी हाई हो गया कभी लोग हो गया है यहां घ्राइज में क्या कहते हैं कि कंबयद के नाशाओ और यह पेडगे नीची सोझाओ और तुम गुन गुन अ सकते हो यह चेलियों के साथ जो खुद गाना गारी है उनके साथ तुम भी गुन गुना सकते हो यहां आओ यहां आओ यहां आओ यहां आओ यानि कि कम हितर कम हितर कम हितर तुम यहां पर कोई दुश्मन नहीं पाओगे लेकिन थंडी और रफ वेदर पाओगे फॉर्स ट्रेंजर में पोईट यह कहते हैं दूसरे स ambitious son and lives to live it's the son seeking the food he eats and pleased with what he gets कम हितर कम हितर कम हितर यानि कि अभी दौत का मेनी क्या है third person यानि poem वो third person को कह रहे है third person यहां पर कौन है जो एकदम tensed है जो relaxation के लिए आया है यह हमारा third person जो urban area में रहता है वो relaxation के लिए यहां पर आया है ठीक है यहां पर ना यह second stanza में हमारे जो poet है William Shakespeare sir वो यहां पर conditions दे जेते हैं यह हमारे conditions है ठीक है conditions क्या है यहां पर put dot ambitious son यानि कि जो इनसान जो यहां पर आएगा वो अपना ambition यानि कि जो काम करता है वो उसके ambitions को avoid ignore करके यानि कि वहां यहां पर छोड़के ही आजाए जहां से वह आ रहा है वह वहीं पर छोड़के आ जाए एंड लव्स टू लिव दिस सन ठीक है जो सूरज के अपने जगे पर छोड़के आ जाए जहां से वह आ रहा है यानि कि avoid करें ignore करें अपने ambition को उसके relaxation यानि नेचर के बीच में लाना और वो खुले आस्मान में नेचर के साथ सूरज के नीचे आराम कर सकते हैं और उसे seeking the food he gets यानि कि जो उसे मिले वो खाए नेचर से जो उसे मिल रहा है वो वहाँ पर खाए जो से वहाँ पर मिल रहा है वो खाए ऐसा बोले नहीं कि मुझे यह खाना है मुझे वो खाना है यानि कि वो उसे नेचर के बीच में जो मिल रहा है वहीं पर उसे खुशी मिले कम हिथर कम हिथर कम हिथर ऐसे लोग ही यहां पर आओ यहां पर जब आएगा उसे कोई अपना दुश्मन नहीं मिलेगा लेकिन क्या मिलेगा विंटर और रॉफ वेदर मिलेगा अब देख लेते हैं टोटल समरी क्या कहना चाहते हैं फर्स्ट एंजा में कहते हैं कि अपना सब टेंशन छोड़ के आजओ और पेड़ के नीचे सोजा जैसे मैं सोया हूं चिडिया जो गाना गारी है उनके साथ भी आप गुन गुन आओ यहां आओ यहां आओ तेके आपको यहां पे दुश्मनी या कोई आपका दुश्मन नहीं मिलेगा लेकिन आपको कौन मिलेगा सर्दी और रफ वेदर मिलेगा लेकिन आपको क्या करना आप यहां पर कंडिशन दिया लेकिन ऐसे लोग आओ जो की अपना ambitions avoid करें और जिसे खुले आस्मान में जियें ठीक है और उसे जो भी मिलता है वो वो खा सके कोई भी चूचू कुना करें उसे जो भी मिलता है वो उसमें ही खुश रहे जो खाने के लिए मिलता है वो उसमें ही खुश रहे है ऐसे लोग ही यहां पर आए यहां पर आपको कोई अनिमी नहीं मिलेगा लेकिन कौन मिलेगा winter और rough weather ठीक है ठीक है बच्चो तो अब हम इस वीडियो का इस पोयम का हम देखेंगे rhyming words पहले rhyming words देख लेते हैं फिर rhyming scheme देखेंगे हम इसका पहले क्या है ट्री मी ठीक है फिर no throat फिर देखो ट्री मी और सी यह rhyming है throat, hither और weather यह rhyme हो रहा है second stanza में यानि second paragraph में currents м, us, us and each it's gets यहां पे भी see यहां पे कुछ rhyme ने हो रहा है तो हम यहां पैंभी rhyming scheme लग देते हैं ट्री और मी मैच हो रहा है यानि कि TREE मी rhyming words है तो यह होगया हमारा rhyming scheme ए और यहां पर CB हमारा है तो यह हो गया हमारा rhyme scheme ए यह हो गया B Note और Throat यह दुनों rhyme हो रहा है यह भी हो गया B हितर और वेदर rhyme हो रहा है तो यह हो गया हमारा C तो first stanza का क्या है rhyming scheme A, A, B, B और क्या है A, A, B, B, C, A, C तो बच्चो second stanza का हम देखेंगे rhyme scheme son और यह son rhyme हो रहा है तो इसको देदेंगे A, A और यह eats और gets हो रहा है rhyme तो इसको देदेंगे हम B और B तो second stanza का क्या हो गया A, A, B, B तो अब हम देखते हैं यहाँ पर कुछ figures of speech first stanza में figures of speech आप देखेंगे तो आपको second line में मिलेगा loves or lie loves or lie में क्या common है love और love ठीक है love और love यह दुनों word क्या और है same pronouncer है तो यह किस में आएगा alliteration में आएगा ठीक है अब दूसरे example हम देखेंगे तो बहुती simple सा देखेंगे यहाँ पर कम हीतर कम हीतर कम हीतर यह बहुती easy है यह बहुती simple है यह देखेंगे आपको पता चलिया होगा एक कौन सार फिगर्स आप स्पीच है यह है हमारा repetition ठीक है यहाँ पर लिखते था हूँ मैं यह क्या है हमारा repetition यह हमारा repetition और यह हमारा alliteration ठीक है बच्चों तब हम स्टार्ट करते हैं इसका workshop के साथ तो यह आ गया हमारे answers अब मैं यह answers का explain कर देता हूँ first workshop पर क्या गयता है from the poem find the old words used for the each of the following यानि कि हमें यहाँ पर modern English में लिखके दिया है हमें इसमें old English में find करके लिखना है poem से towards का meaning क्या है यहाँ पर यानि कि नस्दीक तो यहाँ पर क्या हो गया कि यहर का मिनिंग मैंने पोई में बता दिया था उसका मिनिंग भी होता है इतर डॉट यानि कि दस दॉनों भी एक ही हो गया बच्चों second question का answer मैं आपको last में बताऊंगा ठीक है तो आगे वड़ते हैं हम तीसरे की तरफ थार्ड कोशन की तरफ यहां पर का गया था इसका मीनिंग दिया है और इसका हमें पोयम से उसका स्टैंज आठागे लिखना है यानि कि पोयम में इसे क्या लिखा गया है who loves to lie with me who gives up his desire for wealth, power, fame, etc gives up यानि कि छोड़ के आना ठीक है छोड़ देना किसे छोड़ देना wealth, power, fame को इसका मतलब कहता है who doth ambitious son जो यहां पर dot का मतलब पताया था यहां पर dot का मतलब कहता है does यानि कि यहां पर क्या कहता है यानि कि यहां पर क्या कहा रहा है third person, third person को कि तुम अपने सारे desire को desire छोड़ के आ जाओ जैसे कि wealth, power, fame को छोड़ के आ जाओ life in the forest is free from ill wishes यानि कि here shall he see no enemy इसका मतलब है कि यहां पर forest में कोई भी आपके ill wishes यानि कि कोई भी negative potions आपको यहां पर नहीं मिलेंगे कोई भी आपके enemy happy नहीं मिलेगा happy to eat whatever he can get यानि कि जो भी उसे मिल जाए वो उसमें happy रहेगा तो उसका क्या line था poem में seeking the food he eats and pleased with what he gets अब हम बढ़ेंगे question 4 की तरफ find from the internet and write down first question क्या है in which century did William Shakespeare write his famous play कौन से century में लिखे थे याला याला poem यानि कि यह play late 16th century to early 17th century अब यह जो जो time gap है ना late 16th century to early 17th century इस यह time gap के बीच में ना sir ने यानि कि William Shakespeare sir ने total 37 plays लिखे थे कितने रिखे थे यह आपको जीकी के लिए बता रहे है मैं total 37 plays लिखे थे आगे बढ़ते हैं from which play is this song extracted यानि कि कौन से play से यह song extracted था as you like it यानि कि play का नाम क्या था play का नाम क्या है as you like it इसके author कौन है यानि कि जो लिखा कौन है William Shakespeare sir ने ठीक है which character from the play sings this song यानि कि कौन सा यह play का जो character है वह गाना गाता है वो character का नाम क्या है Amini ठीक है यह character भी है और कौन है singer है क्योंकि यह character जह है Amini यही गाना गारा है यह play में ठीक है तो देखते है question 2 यहाँ पी क्या कहा है who does the poet invite to join him इसका अंसल लिख लीजे मैं आपको औरली बता रहो कि the poet invites the person who love nature who is ready to live behind an ambitious life to join him under the greenwood tree क्यानि कि यहाँ पे क्या पुछा है हमें poet ने किसे invite क्या है join करनी के लिए जो अपने ambitious को छोड़ किया सके दोखो यहाँ पे है who gives up his desire for wealth power fame etc जो यह सब छोड़ के आ जाएगा उसे ही join करने का है तो यह point आपका हो गया answer ठीक है who should that person sing the person should sing merrily and turn his note to the birds sweet song यानि कि वो इंसान वो अपने क्या sing merrily and turn his note यानि कि एकदम मतूर आवाज में गाना गाये birds के sweet song के साथ ठीक है तब यहां पर क्या पुछता है what does the poem convey इसका answer मैं आपको introduction में दे दिया था कि यह poem क्या message देता है कि the poem conveys the message that village life is more peaceful and beautiful than the hectic city life hectic city life यानि कि सरदर्द भरा रोजमरा की एकदम चीजों से पीछा छुडाने वाला गाओ ही अपना क्या है best place है ठीक है it also suggests that we must stay close to our roots यानि कि हम अपने forest यानि कि अपने nature से बहुत नजदेक जुड़े रहे हैं ठीक है बच्छो तो खतम करते हैं इस वीडियो को मिलेंगे हम दूसरे poem या chapter के साथ तब तक के लिए take care और आपको यह explanation पसंद आया हो तो लाइक कर देना चैनल को subscribe कर देना ठीक है बच्छो